जोहार, नमस्कार। झारखंड की राजधानी रांची के रिम्स अस्पताल से एक ऐसी खबर सामने आई है जिस खबर को सुनने के बाद आप भी कहेंगे कि अरे वाह, ये क्या हो गया, लेकिन वो हो गया। आपको बता दें कि झारखंड के चतरा जिले के इटखोरी की रहने वाली एक गर्भवती महिला महिला प्रसूति विभाग में पहुंचती है और बच्चे को जन्म देती है। तो आप सोचे होंगे कि ये कौन सी बड़ी बात है, ये तो नॉर्मल बात है कि गर्भवती महिला है तो बच्चे को ही जन्म देगी। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि वो गर्भवती महिला एक बच्चे को जन्म नहीं दी है, दो बच्चे को जन्म नहीं दी है, तीन बच्चे को भी जन्म नहीं दी है, चार बच्चे को भी जन्म नहीं दी है। तो आप बोलेंगे कि कितने बच्चे को जन्म दी है, जल्दी बताओ। तो आपको बता दें कि इटखोरी की रहने वाली गर्भवती महिला एक साथ पांच बच्चे को जन्म दी है और पांचों बच्चे जो है सही सलामत है। एक साथ पांच बच्चे को जन्म दी है तो ये भगवान का कहीं ना कहीं उनके ऊपर कृपा है। लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं हो पाया है कि उन पांच बच्चों में कितने बच्चे हैं और कितनी बच्चियां हैं, मतलब कितने लड़के हैं और कितनी लड़कियां हैं। हालांकि खबरों के अनुसार ये बताया जा रहा है कि जो पांचों बच्चे हैं उनका वजन नॉर्मल बच्चों के हिसाब से कम बताया जा रहा है। ऑब्वियसली क्योंकि एक साथ जब पांच बच्चों को जन्म देगी एक महिला तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं परेशानी होगी। हालांकि रिम्स के डॉक्टरों ने संभाल लिया है और रिम्स के डॉक्टर के देख रेख में सारे बच्चे हैं और वो महिला भी रिम्स के डॉक्टर के देख रेख में है। अभी क्लियर नहीं हो पाया है कि मानसिक तौर पे कमजोर है या क्या समस्या है, क्या परेशानी है, लेकिन डॉक्टरों के देख देख रेख में है। एक ये भी बताया जा रहा है कि इससे पहले भी रिम्स में एक महिला चार बच्चे को एक साथ जन्म दी थी। हालांकि उसका एक साल एक महीना तक इलाज चला, बच्चे बच्चे का इलाज चला, महिला का इलाज चला और वो बच्चे और महिला स्वस्थ होके वापस घर चले गए हैं और ठीक ठाक हैं। तो ऐसा उम्मीद लगाया जा रहा है कि ये पांचों बच्चे और जो उसकी माँ है वो भी ठीक होके बहुत ही जल्द वापस चले जाएंगे। जहां एक महिला के लिए एक बच्चे को जन्म देना कितना कष्टदायक होता है आप समझ सकते हैं, वहीं पर एक महिला एक साथ पांच बच्चे को जन्म देती है तो कितना कष्ट हुआ होगा उन्हीं वही समझ सकती हैं। आपको बता दें कि इस दुनिया की सबसे बड़ी योद्धा माँ होती है, तो उन पांचों बच्चों के लिए इस दुनिया की सबसे बड़ी योद्धा माँ होगी। हम लोग एक बच दो बच्चे होते हैं तो जुड़वा कहते हैं, तीन बच्चे को क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, तिड़वा कहते हैं, चार बच्चे को क्या कहते हैं, चरवा कहते हैं, आप जरा कमेंट करके बताइए। पांच बच्चे को क्या पांचवा कहते हैं, पचौनी कहते हैं, क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन ये काफी खुशी का माहौल होगा उनके घर वालों के लिए कि एक महिला एक साथ पांच बच्चे को जन्म दी है। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें जरूर दीजिए और महिलाओं की रिस्पेक्ट किया कीजिए और महिलाओं को सम्मान दिया कीजिए, क्योंकि महिलाएं हैं तो हम हैं, अदरवाइज कुछ भी नहीं है। जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार झारखंड।